नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MCSA Basti में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि हम लोग Geography के प्रश्नों की श्रृंखला को सॉल्व कर रहे हैं और इसमें हम लोग क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से डिटेल करते हुए समझ रहे हैं। तो इसी क्रम में आज का हम आप लोगों का जो ये वीडियो है वो आपके घास के मैदान, घास के मैदान, विश्व के देश और उसकी सीमाएं और अधीनस्थ क्षेत्र और स्थलरुद्ध देशों से जो संबंधित प्रश्न जो एग्जाम में बन सकते हैं या जो बने हुए हैं, उन प्रश्नों को आज हम लोग देखेंगे, रिवीजन करेंगे और समझेंगे कि कौन से घास के मैदानों से निश्चित तौर से क्वेश्चन आपका आता ही रहता है एग्जाम में। स्थलरुद्ध देश भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और विश्व के देश और उसकी सीमाएँ या किसी देश से रिलेटेड कोई देश जो है उससे संबंधित प्रश्न जो है एग्जाम में निश्चित तौर से महत्वपूर्ण सेगमेंट अदा करता है। इसी क्रम में दोस्तों पहला हम लोगों का क्वेश्चन आप लोगों के साथ सामने है जिसमें घास के मैदानों से संबंधित प्रश्न है। पहला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो उनमें से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है इसमें आपको ये बताना है। बाकी यानी से सुमेलित होंगे, कोई एक ऐसा होगा जो कि सुमेलित नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज़ें हमको देखनी होंगी। पहला दे रहा है दोस्तों कि प्रेयरी जो है वह अमेरिका में पड़ता है। दूसरा कह रहा है पंपास दक्षिणी अमेरिका में कह रहा है, स्टेपीज यूरोप में, वेल्ड कह रहा है ऑस्ट्रेलिया में। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि प्रेरी जो घास का मैदान है ये उत्तरी अमेरिका में मिलता है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, अमेरिका इसमें ऑप्शन दे रहा है। पंपास जो है वह आपका दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। ठीक है, पंपास जो आपका है दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना, ब्राज़ील और उरुग्वे वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। ठीक है, पंपास, ठीक है, पंपास जो है यानी दक्षिण अमेरिका यहाँ पर सही आपका हो जाएगा। तीसरा आपका है स्टेपीज कह रहा है, तो स्टेपीज यूरोप में पाया जाता है। ठीक है, और जो इसका जो है पश्चिमी एक तरह से कहिए मध्य एशियाई जो यूरेशियाई क्षेत्र हैं वो स्टेपीज घास के मैदान पाए जाते हैं। इसमें मध्य एशिया कहिए या यूरेशियाई जो क्षेत्र है यानी कि पश्चिमी रूस वाला जो क्षेत्र है वो स्टेपीज घास के मैदान का क्षेत्र है, तो वो तो ये भी सही आपका ऑप्शन हो गया। अगला है आपका बेल्ट जो कह रहा है दोस्तों, तो बेल्ट जो आपका पड़ता है ये अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है, ना कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पड़ता है। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है ये, तो दक्षिण अफ्रीका अगर ऑप्शन में होता तो वो सही जाता, अफ्रीका। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका ये आपका होगा, तो यह यानी कि ये गलत आपका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा एक जोड़ा सही है? देश एवं घास के मैदान के बारे में बता रहा है आपको। पहला कह रहा है केन्या जो है केन्या के बारे में कह रहा है कि केन्या आपका पंपास पाया जाता है और दूसरा है अर्जेंटीना है, इसमें कह रहा है पंपास पाया जाता है, यहाँ पर कैंपास है, सॉरी मैंने पंपास बोल दिया दोस्तों, केन्या में कंपास पाया जाता है और अर्जेंटीना में पंपास पाया जाता है। तीसरा कह रहा है ब्राज़ील में सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं और संयुक्त राज्य अमेरिका में कह रहा है स्टेपीज, संयुक्त राज्य अमेरिका स्टेपीज यहाँ पर होना चाहिए ऐसे, संयुक्त राज्य अमेरिका स्टेपीज कह रहा है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा सही है, ठीक है, इसमें कोई एक सही होगा दोस्तों, बाकी सब गलत हो जाएंगे। तो ज़रा देखिए इसमें कि कह रहा है कि कंपास, कंपास जो है ये कहाँ पर मिलता है, ये ब्राज़ीलियन उच्च भूमि में मिलता है। कहाँ पर? ब्राज़ीलियन उच्च भूमि वाले क्षेत्रों में पाया जाता है, उच्च भूमि। तो ये तो आपका गलत हो गया इस नाते। केन्या कह रहा है ये गलत हो जाएगा, उच्च भूमि, उच्च भूमि का जो क्षेत्र होगा यहाँ मिलेगा। और पंपास जो आपका है वो कहाँ मिलता है? अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना में पंपास मिलता है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल आपका सही है, क्योंकि ब्राज़ील, अर्जेंटीना और उरुग्वे में पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं। और सवाना के लिए कह रहा है, सवाना के लिए बता रहा है कि वेनेजुएला, जबकि यहाँ पर क्या होगा, पूर्वी अफ्रीकी कंट्री यहाँ पर होंगे, पूर्वी अफ्रीकी कंट्री। तो पूर्वी अफ्रीकी कंट्री कौन होंगे? जैसे केन्या हो जाएगा, केन्या, तंजानिया है, तंजानिया, ये सब देश जो आपके पड़ेंगे पूर्वी अफ्रीकी देश, वहाँ पर सवाना घास के मैदान पाए जाएंगे, ठीक है, सवाना घास के मैदान वहाँ पे पाए जाएंगे आपके। तो ये आपका इसमें से हो जाएगा, सॉरी, ठीक है। तो ये घवाना सवाना घास के मैदान जो आपके पाए जाएंगे यहाँ पर, जो मैंने बताया आपको केन्या, तंजानिया और पूर्वी अफ्रीकी क्षेत्र में। और स्टेपीज जो पाया जाएगा वो कहाँ पे पाया जाएगा आपका? स्टेपीज यहाँ पर देखिए, इसमें आपको मैंने कहा था ये सुधार हो, करना होगा यहाँ पे। स्टेपीज जो पाया जाएगा, स्टेपीज, स्टेपीज जो आपका पाया जाएगा मध्य मध्य रूस वाला, जो पश्चिमी रूस जो का हिस्सा जो पड़ेगा, पश्चिमी रूस वाला हिस्सा, ठीक है, यानी कि अफ्रीका आप कहिए सीधे सीधे, सॉरी आप उसको ए, यूरोप कहिए, यूरोप के क्षेत्रों में स्टेपेज घास के मैदान पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपको दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कह रहा है सवाना का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पे पाया जाता है दोस्तों? ऑप्शंस देख लीजिए, एक कह रहा है अफ्रीका में, दूसरा है आपका एशिया में, और तीसरा कह रहा है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, चौथा आपका ऑप्शन है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप। तो आप जवाब आपके पास होना चाहिए सवाना घास के मैदान, मैंने अभी आपको बताया था पूर्वी अफ्रीकी क्षेत्रों में पाया जाता है। कहाँ पर? पूर्वी अफ्रीका में, पूर्वी अफ्रीका, केन्या, तंजानिया, ये सब जो क्षेत्र आपके पड़ेंगे यहाँ पर सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बेटा, दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहा जाता है? बहुत ही आसान आपका क्वेश्चन है ये, आपका जवाब आपके पास होगा। कौन सा होगा? पंपास घास के मैदान होते हैं, या प्रेरी होता है, या बेल्ट होता है, या स्टेपीज होता है। पचवां है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आप क्या बताएंगे इसमें से जवाब देंगे? पंपास घास के मैदान, ठीक है, पंपास, पंपास घास के मैदान जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं आपको? ये दक्षिणी अमेरिका की बात हो रही है, दक्षिणी अमेरिका की बात हो रही है यहाँ पर दोस्तों। तो मध्य अक्षांशीय घास के मैदान को क्या कहते हैं? पंपास कहते हैं, ठीक है। और उत्तरी अमेरिका होता तो प्रेरी हो जाता आपका, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे कथन और कारण दिए गए हैं, उनकी पुष्टि करें, ठीक है। कथन क्या कह रहा है आपका और कारण क्या कह रहा है, जरा समझिए इसमें। कथन में कह रहा है अर्जेंटीना में खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है, ठीक है, पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है। तो बिल्कुल ये आप स्टेटमेंट आपको विचार करिए क्या है, सही है या गलत है, मैं तुरंत जवाब नहीं दे रहा हूँ आपको, आप बताएं। दूसरा है पंपास उच्च भूमि, सॉरी पंपास की उपजाऊ मिट्टी तथा शीतोष्ण जलवायु फसल तथा घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। तो इसमें बताना है, कथन कारण के रूप में आपको जवाब देना है कि क्या सही है क्या गलत है। तो पहली चीज़ जान लीजिए, कथन आपका सही है और कारण भी सही है, तो ऑप्शन जो भी इसका बनता। अब मैंने यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन में दोस्तों सारी डिटेल नहीं दी है, कथन कारण के जो ऑप्शंस हैं वो थोड़े बड़े हो जा रहे थे, तो आप यहीं से जवाब दे लेंगे। यानी कथन सही है, कारण भी सही है और कथन कारण की पुष्टि भी कर रहा है। कह रहा है अर्जेंटीना में खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है। फिर दूसरे में कह रहा है पंपास उपजाऊ मिट्टी, उपजाऊ है तो भाई बताइए आप क्या होगा, खेती होगी कि नहीं होगी? निश्चित तौर से होगी। फिर उसके बाद कह रहा है शीतोष्ण जलवायु फसल तथा घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। जी हाँ, बहुत उपयोगी है, ये दोनों स्टेटमेंट सही है। इसी नाते अर्जेंटीना में खेती पंपास के मैदान का मुख्य क्षेत्र है, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि वहाँ की मिट्टी उपजाऊ और शीतोष्ण जलवायु फसल घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। इस नाते कथन कारण दोनों सही है और कथन कारण की पुष्टि भी कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं दोस्तों, दक्षिणी अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास मैदान क्या कहलाता है? दक्षिण अमेरिका का चौड़ा घास रहित यानी कि काफ़ी दूर में फैला हुआ, तो बार बार आप लोग देख रहे हैं, इसमें से ऑप्शन बताने की आपको ज़रूरत मुझे लगता है नहीं पड़ेगी। जल्दी है, देखिए सेलवास कह रहा है, प्रेरी कह रहा है, पंपास कह रहा है, स्टेपिज कह रहा है, तो निश्चित तौर से क्या हो जाएगा, पंपास हो जाएगा। आंसर आपका थर्ड इज राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है, कौन सही सुमेलित है ये बताना है आपको, यानी कि इसमें से सब गलत होंगे, कोई एक सही होगा, ठीक है। क्या कह रहा है आपको, पहला कंपास, कंपास कहाँ का है, ब्राज़ीलियन उच्च भूमि का है, तो उत्तरी ब्राज़ील कह रहा है, और यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पे कंपास के बारे में जो बता रहा है ये उत्तरी ब्राज़ील कह रहा है, ठीक है, उत्तरी ब्राज़ील का क्षेत्र सुमेलित, सही सुमेलित है ये बताना है आपको। तो आपका ये क्या मिलता है, कंपास जो है दक्षिणी पूर्वी ब्राज़ीलियन में मिलता है दोस्तों, ये कहाँ मिलेगा, उत्तरी कह रहा है, जबकि होना क्या चाहिए यहाँ पर, दक्षिणी, दक्षिणी पूर्वी लानोज, दक्षिणी पूर्वी ब्राज़ील, ब्राज़ील, दक्षिणी पूर्वी ब्राज़ील होता तब आपका करेक्ट हो जाता है। ये उत्तरी जो कह रहा है ये गलत हो जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। फिर दूसरा कह रहा है लानोज, लानोज जो है वेनेजुएला, हाँ ये बिल्कुल सही है दोस्तों, कोई एक सही बताना था तो ये गलत हो गया था आपका वो पहला। दूसरा ये था, तीसरे की तरफ चल लेते हैं, क्या हो जाएगा, तीसरा भी गलत होगा। कह रहा है पंपास जो कह रहा है ये कह रहा है आपका चिली कह रहा है, जबकि होना चाहिए क्या, अर्जेंटीना, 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 तब ये सही होता, यानी यह भी गलत था। तो सेलवास कह रहा है, सेलवास के लिए कह रहा है कि दक्षिणी ब्राज़ील, जबकि नहीं ऐसा है, ये अमेजन बेसिन वाले क्षेत्रों में पाया जाएगा, अमेजन, अमेजन बेसिन यानी उत्तरी क्षेत्र में, ठीक है, अमेजन बेसिन, ओके। तो ये दक्षिणी क्षेत्र आपका गलत हो जाएगा, यहाँ उत्तरी क्षेत्र देता तो ये सही हो जाता आपका, ठीक है, अमेजन बेसिन या उत्तरी ब्राज़ील, ब्राज़ील वाले क्षेत्र में कहता तो सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं मित्रों। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है, कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है आपको। देखिए आपका डाउन्स कह रहा है, डाउन्स के बारे में कह रहा है आपको कि उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। दूसरा कह रहा है आपका स्टेपीज, स्टेपीज कह रहा है शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। तीसरा कह रहा है सेलवास उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। चौथा कह रहा है टैगा शीतोष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र है, ठीक है, इसमें आपको बताना है। तो आप जान लीजिए टैगा जो है शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, बिल्कुल सही है आपका। फिर कह रहा है सेलवास उष्णकटिबंधीय घास का मैदान, यह भी आपका स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट कह रहा है आपका स्टेपीज, स्टेपीज जो है शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, यह भी सुमेलित आपका है। और तीसरा कह रहा है डाउन्स जो कह रहा है ना, ये डाउन्स के लिए कह रहा है कि आपका उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, तो इसका जो विस्तार है दोस्तों ना, गर्म मरुस्थलीय क्षेत्रों की तरफ आप इसका विस्तार आपको पाया जाएगा। किसका, डाउन्स का जो है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान का विस्तार भूमध्य रेखीय सागर के गर्म मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाया जाता है। तो ठीक है, इसके उदाहरण के तौर पे अगर हम लोग देखेंगे, ठीक है, उसके उदाहरण के तौर पे अगर हम लोग लेके इसको चलेंगे तो ये आपका आधार बनेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि ये सभी उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, यहाँ पर जो डाउन्स के बारे में बता रहा है, डाउन्स ये क्या है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, जबकि डाउन्स जो है ये आपका शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान वाला क्षेत्र पड़ता है, ठीक है। तो ये त्रुटिपूर्ण आपका है, ये गलत हो जाएगा। अब मैं आपको बता दूं कि कौन-कौन से आपके शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं और कौन-कौन से उष्णकटिबंधीय। तो जान लीजिए आप लोग, शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के बारे में अगर हम बात करें तो आपका हो जाएगा प्रेयरीज, प्रेयरीज, डाउन्स, डाउन्स, ये सब आपको शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के बारे में बता रहा हूँ मैं। पंपाज, पंपाज हो जाएगा, वेल्ड हो जाएगा, स्टेपीज हो जाएगा, स्टेपीज, स्टेपीज हो जाएगा, और ये चीज़ें आपकी हो जाएंगी इसमें, ठीक है। तो क्या-क्या हो गया आपका, प्रेरीज हो गया, पंपाज हो गया, डाउन्स हो गया और वेल्ड हो गया, ये आपके पांच जो घास के मैदान हैं आपके, ये आपके पांच घास के मैदान शीतोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। कौन कौन सा? प्रेरीज हो गया, डाउन्स हो गया, पंपाज हो गया, ठीक है, बेल्ट हो गया, ठीक है, स्टेपीज हो गया, ये सभी कैसे हैं आपके शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं। और उष्णकटिबंधीय घास के मैदान जो होते हैं दोस्तों वो कौन कौन से, वो भी नोट कर लें आप लोग। लानोज है, लानोज, लानोज घास के मैदान, कैंप, कंपास या कंपास, कंपास भी कहें, कंपास घास के मैदान, ठीक है, सेलवास, सेलवास, सेलवास घास के मैदान। इसके अलावा आपका है पार्क लैंड जो है, ये भी इम्पोर्टेंट है, पार्क लैंड है, फिर सवाना है, सवाना, ये सभी कैसे हैं? सवाना, सवाना जो घास के मैदान है ये कैसे हैं दोस्तों? ये सब उष्णकटिबंधीय हैं। तो यहाँ पर डाउन्स को कह रहा था उष्णकटिबंधीय, जबकि होना चाहिए क्या, शीतोष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो इस कारण से गलत हो जाएगा, बाकी सभी से सही है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या निम्नलिखित में से कौन सा शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है? शीतोष्ण घास का मैदान, फिर वही क्वेश्चन आ गया दोस्तों। अब देखिए शीतोष्ण घास के मैदान में मैंने पिछले क्वेश्चन में क्या बताया आपको, शीतोष्ण घास के मैदान में आप याद रखेंगे प्रेरीज है आपका, पंपाज है, पंपास, पंपाज है, वेल्ड है, वेल्ड है, स्टेपीज है, स्टेपीज, और क्या है आपका डाउन्स, डाउन्स, ठीक है, ये पांच है, प्रेरीज है, पंपाज है, वेल्ड है, स्टेपीज, डाउन्स है। अब कह रहा है इसमें से आपको क्वेश्चन क्या पूछा है, पूछ रहा है यहाँ पर कौन से आपका जो है यहाँ पे बताना है शीतोष्ण घास के मैदान। तो देखिए बाकी तो उष्ण हो जाएंगे दोस्तों, तो एक ही कोई शीतोष्ण, इनमें से देखिए कौन सा शीतोष्ण यहाँ पर दे रहा है, पंपास के बारे में दे रहा है, तो पंपास ही पहला आपका जो हो जाएगा, ये कौन से, कौन से कह रहा है शीतोष्ण घास के मैदान नहीं है दोस्तों। यहाँ पर देखिए पंपास के बारे में कह रहा है, ये भी आपका है। यहीं पे मैंने आपको बताया क्या बेल्ट के बारे में, ये भी आपका शीतोष्णकटिबंधीय घास मिल रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं इसको। डाउन्स भी आपका इसमें मिल रहा है, तो ये सभी क्या शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान है। सवाना जो है ये क्या उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, तो यही तीसरा ऑप्शन इस करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाना घास का मैदान जो है आपका कैसा है दोस्तों, ये आपका उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। तो पूछा है यहाँ पर शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान नहीं है, ये ये पांचों आपके शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान प्रेरी, पंपाज, स्टेपीज, बेल्ट और डाउन्स, ये सब कैसे हैं, शीतोष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, और सवाना उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। ठीक है, पिछला जो क्वेश्चन था सेम उसी से रिलेटेड क्वेश्चन था दोस्तों ये। अगला है आपका निम्नलिखित में से कौन में से काल से शीतोष्णकटिबंधीय है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस होना चाहिए, किस काल से, शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं। ये आपका जो प्रश्न होना चाहिए, ये आपका होना चाहिए कुछ इसमें आप देखेंगे तो ये होना चाहिए, घास के मैदान होना चाहिए। निम्नलिखित में से किसमें होना चाहिए, कुछ त्रुटिपूर्ण है ये, यहाँ पर अगर हम लोग कर लें निम्नलिखित में से इसको ऐसे कर लेते हैं, ये अभी तब सही हो जाएगा। ये निम्नलिखित में से आप देखेंगे इसमें तो निम्नलिखित में से कौन से, ऐसे होना चाहिए, कौन, निम्नलिखित में से कौन से, कॉल से लिखो कौन से, कौन से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं। ये सेंटेंस अभी बना आपका। निम्नलिखित में से कौन से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं? तो निश्चित तौर से आप जानते हैं कौन से बाद यूरेशिया में कौन सा पाया जाता है। मैंने आपको बताया स्टेपीज आपके घास के मैदान, तो बाकी जवाब नहीं सवाल है, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा answer, B correct answer is right answer. अगला है दोस्तों, प्रकृति प्रदेश में से किसे बड़े शिकार हो, प्राकृतिक प्रदेश में से किसे बड़े शिकार हो की भूमि के नाम से जाना जाता है? बड़े शिकारों की भूमि होना चाहिए दोस्तों, ये त्रुटिपूर्ण थोड़ा सा लिखा गया है इसमें, ये करेक्ट करना पड़ेगा। देखिए मैं कर दे रहा हूँ यहाँ पे, अब देखिए इसको क्या कह रहा है, प्राकृतिक प्रदेश में से किसे बड़े शिकारों की भूमि होना चाहिए, बड़े शिकारों, शिकारों, बड़े शिकारों की भूमि, ये यहाँ तक आपको अंडर हाईलाइटेड रहना चाहिए। किसे बड़े शिकारों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो निश्चित तौर से जो भी है बड़े शिकारों की भूमि कौन सी कहलाएगी? तो उष्णकटिबंधीय सवाना के जो मैदान होते हैं वो बड़े शिकार की भूमि कहलाते हैं। बड़े शिकारों की भूमि के नाम से जो फेमस है वो कौन है? उष्णकटिबंधीय सवाना घास के मैदान। तो जो भी होगा आपका ऑप्शन देख लीजिए, उष्णकटिबंधीय सवाना घास के मैदान ऑप्शन नंबर फोर में है। ठीक है, देखिए दोस्तों कुछ क्वेश्चंस के जवाब मैं डायरेक्ट दे दे रहा हूँ, इसके पीछे का मोटिव है जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मैं वहाँ दे दे रहा हूँ। आप करें क्या कि वीडियो को पॉज कर लें और फिर उसके बाद उस क्वेश्चन को वहाँ पर देखें, फिर देन उसके बाद में एक क्रम आप चलाते रहें। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं मित्रों। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, क्षेत्रफल के अनुसार संसार का सबसे बड़ा देश कौन सा है? निश्चित तौर से बड़ा ही आसान क्वेश्चन है आपका। देखिए विश्व का सबसे बड़ा जो देश है वो कौन सा आपका देश है? कह रहा है पहले ब्राज़ील, रूस, चाइना, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो आप जानते हैं कि सबसे बड़ा कंट्री आपका रूस है। ठीक है, क्षेत्रफल के लिहाज से करेगा सबसे बड़ा रूस है। दूसरे नंबर पर आप बात करेंगे तो कनाडा आपका आ जाएगा। तीसरे नंबर पे आप बात करेंगे तो संयुक्त राज्य अमेरिका आ जाएगा। चौथे नंबर की बात करेंगे तो आपका चीन आ जाएगा। ठीक है, ये क्रम आपका ऐसे ही चलता रहता है। ठीक है, इसके बाद में आपका अगर बात करेंगे तो ब्राज़ील आ जाएगा। ब्राज़ील के बाद की बात करेंगे तो सातवें नंबर पर भारत का नंबर आ जाएगा आपका, ठीक है। ये क्रम आपका आ जाए। इसके बाद का अगर बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया आपका आ जाएगा, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये क्रम आपका थोड़ा सा आपको याद होना चाहिए। विश्व के देशों के बारे में बात करेंगे तो सबसे बड़ा देश आपका कौन हो गया? रूस हो गया, फिर कनाडा हो गया, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका हो गया, फिर आपका चीन हो गया, फिर आपका ब्राज़ील हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद में आपका ऑस्ट्रेलिया होगा, फिर इसके बाद आपका भारत होगा, ठीक है। भारत के बाद में ये यहाँ पर क्रम थोड़ा सा मैंने थोड़ी पूर्ण कर दिया था, माफ़ी चाहूँगा आपको। तो ये क्रम आपको ध्यान में रखना होगा। सबसे पहले नंबर पर देखिए कंफ्यूज कहाँ होते हैं लोग, जो जो कि रूस सॉरी चीन और अमेरिका को लेकर के कंफ्यूज होते हैं। तो रूस नंबर एक पे है, दूसरे नंबर पे कनाडा है आपका, तीसरे नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका है, चौथे नंबर पर चीन है, पाँचवें नंबर पर आपका क्या है, ब्राज़ील है, छठे नंबर पर आपका ऑस्ट्रेलिया है, सातवें नंबर पर भारत है और आठवें नंबर पर अर्जेंटीना आपका पड़ता है, अर्जेंटीना, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कह रहा है निम्नलिखित देशों में से देशों को उनके क्षेत्रफल के आधार पर अवरोही क्रम में रखते हुए कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर क्या करना है आपको, अवरोही क्रम में रखना है, ठीक है। अवरोही क्रम का मतलब होता है घटते हुए क्रम में दोस्तों, जो सबसे बड़ा और सबसे छोटे के क्रम में चलना है, यानी सबसे बड़ा कंट्री फिर क्रम में छोटा। तो अभी मैंने आपको क्या बताया, चार कंट्रीज के नाम बताए थे, कह रहा है कनाडा, अमेरिका, चीन और ब्राज़ील, ये क्रम बता रहा है पहले का आपका। दूसरा क्रम आपका बता रहा है अमेरिका, चीन, कनाडा, ब्राज़ील। फिर कह रहा है रूस, चीन, अमेरिका, ब्राज़ील। चौथा कह रहा है रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका। अब आपको बताना है इनमें से कि कौन सा आपका सबसे क्या है, कौन से क्रम में चलना है। यहाँ पर आपको बताना है अवरोही क्रम में चलना है, ठीक है। अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में चलना है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे बड़ा देश आपको कौन सा बताया, निश्चित तौर से इन दोनों में से कोई एक होगा। सबसे बड़ा देश के बारे में बात कर रहे हैं तो रूस सबसे बड़ा नंबर एक का देश हो जाएगा। दूसरे के बाद मैंने क्या बताया था, कनाडा बताया था, निश्चित तौर से कनाडा दूसरे नंबर पे आएगा। फिर कह रहा है चीन और फिर इसके बाद कह रहा है अमेरिका। तो ये जो क्रम आपका दे रहा है ना, तो ये यही लिहाज से आपका चौथा ही आपका करेक्ट आंसर आपका होगा। इसमें से चौथा ही आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। क्या क्या क्रम बनेगा आपका, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि अवरोही क्रम में आपने कहा है, तो अवरोही मतलब घटते हुए क्रम में आपका बनेगा, तो आपका ये जो क्षेत्रफल बनेगा यही बनेगा आपका, ऑप्शन नंबर फोर आपका यही क्रम आपका बन जाएगा, ठीक है। तो कूट में जो भी दिया रहेगा इसी कूट के हिसाब से आप कर लेंगे अपना दोस्तों, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए रखिएगा आप लोग से।
यहाँ पर देखिए एक चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी गलत स्थिति बन चुकी है। यहाँ पर यहाँ पर जो आपका चीन और अमेरिका का जो दे रहा है दोस्तों, यहाँ पर अमेरिका नहीं होना चाहिए, इसकी जगह पर और कोई देश आपका होना चाहिए। जैसे संयुक्त अपने कनाडा कर दिया, ये कर दिया, कनाडा, रूस कर दिया, कनाडा कर दिया, चीन कर दिया, इसके जगह पर ब्राज़ील एक कर लीजिए, ब्राज़ील, तब ये आप जाके ऑप्शन सही बनेगा आपका क्रम में, ठीक है, वरना ये क्रम कूट का आपका डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक। आपका ये आपका बनना चाहिए क्रम में चीज़ें। आप जैसे सेंस में अगर ले ले जाएंगे तो आपका यहाँ पर तो रूस के बारे में क्रम में दे रहा। अच्छा एक चीज़ आपको एक भी चीज़ें और भी ध्यान देनी होगी दोस्तों, देखिए क्रम कहीं बिगड़े ना, इस बात का ध्यान रखना होगा। एक चीज़ यहाँ से हमसे त्रुटि हो रही थी, आप भी ये त्रुटि नहीं करेंगे दोस्तों। देखिए यहाँ पर तो बात सही है, यहाँ पर भी, यहाँ पर बात ये सही है। देखिए इसको क्रम में अगर आप पीछे जाते हैं थोड़ा सा आप इसको समझिएगा। देखिए यहाँ पर आप रूस, कनाडा, चीन और अमेरिका आप तुरंत देखेंगे, और मैंने जैसा कि जो गलती मैंने की यही गलती आपको नहीं करनी है। क्या किया, रूस, कनाडा, चीन और अमेरिका, चूंकि टारगेट में तो रूस सबसे बड़ा है तो आप तुरंत इसी की तरफ अट्रैक्ट हो गए। लेकिन त्रुटि इसमें क्या है दोस्तों, त्रुटि ये है इसमें, जैसे इसमें रूस, कनाडा, चीन और अमेरिका जो कह रहा है, तो चीन अमेरिका वाला ये जो क्रम दिया ये गलत हो जाने के नाते ये नहीं होगा बिल्कुल आपका। फिर कह रहा है रूस आपका है, चीन है, अमेरिका और ब्राज़ील, तो फिर यहाँ पर चीन और अमेरिका यहाँ आगे पीछे दे, यह भी इसी कारण से यह नहीं होगा। अब आपको करना क्या है, सीक्वेंस नहीं बिगड़ना चाहिए। मान लो इस वाले क्रम में आप देख लीजिए, पहले वाले में कनाडा है, इसके इससे बड़ा क्या रूस है, ठीक है, तो रूस नहीं दिया है तो चलो कनाडा हो गया। कनाडा के बाद क्या अमेरिका है, ठीक है, इसके बाद मैंने क्या बताया था, चीन बताया था, चीन के बाद मैंने क्या बताया था, ब्राज़ील बताया था आपको, तो ब्राज़ील आपका हो जाएगा। तो क्रम में आप देखेंगे तो ये क्रम आपका चलेगा। फिर से एक बार मैं जिक्र कर दे रहा हूँ उसका, जो कंट्रीज़ आपके पास हैं, तो रूस नंबर एक पे है, कनाडा नंबर दो पे है, अमेरिका तीन पे है, चीन चार पे है, ब्राज़ील आपका पाँच पे है, ऑस्ट्रेलिया आपका छः है, भारत आपका सात पे है, ठीक है, आठवें नंबर पे अर्जेंटीना है और नौवें पे कजाकिस्तान का नंबर आपका आ जाता है, और इसी प्रकार से ये आपके क्रम पूरे हो जाते हैं, ठीक है। तो ये कुल टोटल क्रम देशों का था, याद आपने अच्छे से रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन, यानी कि पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा दोस्तों, कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, पहला होगा आपका, ठीक है। जो गलती हुई है वो गलती आपसे नहीं होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। अगला है, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है, ठीक है। आरोही क्रम करना यानी बढ़ते हुए क्रम में करना है दोस्तों। फिर एक क्वेश्चन आपका आ गया, तो आपको देखना है कि यहाँ पर बढ़ते हुए क्रम में चलना है, ठीक है, ये आपको देखना होगा। तो आप बढ़ते हुए क्रम में देखिए कौन सा है, ये क्रम में अगर आप देख रहे हैं तो कौन सा है, पहला है ब्राज़ील है, अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है। तो ये क्या सही आपका चल रहा है क्रम में? आप देखिए अर्जेंटीना के बाद क्या कह रहा है, अर्जेंटीना ब्राज़ील की बात कह रहा है, तो ब्राज़ील आपका बिल्कुल पहले है, ठीक है, ये सही है। अर्जेंटीना है, आरोही क्रम में बात कर रहा है तो अर्जेंटीना भी ये सही है आपका, अर्जेंटीना इसके बाद ही आएगा।
अर्जेंटीना, लेकिन इसके बाद क्या कह रहा है, ऑस्ट्रेलिया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के बाद अर्जेंटीना पे आएगा, ठीक है। ब्राज़ील पाँचवें नंबर पे है, छठे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है, ब्राज़ील ऑस्ट्रेलिया, तो ये पहला वाला क्रम आपका गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके बाद इसका नंबर आना चाहिए था ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के बाद फिर भारत का नंबर आएगा, फिर अर्जेंटीना का नंबर आएगा भारत के बाद, ठीक है। और ओके, फिर इसके बाद आप क्या करते हैं, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, भारत, अर्जेंटीना, तो ये तो क्रम बिल्कुल बिगड़ गया आपका। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के बाद क्या, ब्राज़ील के बाद ऑस्ट्रेलिया आता है, तो यानी दूसरा भी गलत हो जाएगा आपका। फिर तीसरे में आपका क्या दे रहा है, अर्जेंटीना दे रहा है, भारत दे रहा है, ऑस्ट्रेलिया दे रहा है, ब्राज़ील, फिर यहाँ पे गलत हो गया क्योंकि ब्राज़ील ऑस्ट्रेलिया भारत से बड़े हैं, तो ये भी गलत हो गया। फिर क्या कह रहा है आपका, भारत, ब्राज़ील, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, तब तो इस आधार पे तो सारे क्वेश्चंस आपके गलत इसमें त्रुटिपूर्ण हो जाएगा, है ना। यहाँ पर तो सारी चीज़ें त्रुटिपूर्ण आपकी आ जाएंगी। यहाँ पर त्रुटि में मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन आपको इस सीक्वेंस में देना होगा, जैसे अर्जेंटीना, भारत, ऑस्ट्रेलिया और ब्राज़ील। हाँ ये सही है दोस्तों, ये क्रम आपका ठीक है, ये आपका ब्राज़ील, अर्जेंटीना और यहाँ पर आरोही क्रम में कह रहा है ना, तो बढ़ते हुए क्रम में चलना है दोस्तों, तो बढ़ते हुए क्रम में चलेंगे तो ये सीक्वेंस आपका बनेगा, यानी कि ये वाला जो कूट है ये आपका अवरोही क्रम नहीं देखना है दोस्तों। मैंने क्या बताया आपको, यहाँ आरोही बता दिया, आरोही क्रम में बढ़ते हुए चलना है, यानी छोटा, तो छोटे नंबर पे आप देख रहे हैं आठवें नंबर पे आपका क्या है, अर्जेंटीना है, आठवें नंबर पे अर्जेंटीना है, सातवें नंबर पर आपका क्या भारत है, छठे नंबर पर ब्राज़ील है और पाँच, सॉरी छठे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है, पाँचवें नंबर पर ब्राज़ील है, ठीक है। एक बार फिर से मैं आप लोगों को एक बार एक क्रम बता दे रहा हूँ अच्छी तरीके से, आप दिमाग में रख लीजिए। पहले नंबर पर रूस है, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ आपको, ठीक है, रूस है, ठीक है, रूस है, कनाडा है, कनाडा है, यूएसए है, यूएसए है, चीन है, ठीक है, चीन है, ब्राज़ील है, ब्राज़ील है, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है, फिर इसके बाद भारत आपका है, भारत है, अर्जेंटीना है, अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना है, फिर इसके बाद में नौवें नंबर पर आपका कजाकिस्तान है, कजाखस्तान, कजाकिस्तान, ठीक है। इसके बाद दसवें नंबर पर अल्जीरिया है, अल्जीरिया। ये आपके दस कंट्री हो गए। कौन कौन से हो गए दोस्तों? रूस हो गया आपका, कनाडा होगा, यूएसए हो गया, चीन हो गया, ब्राज़ील हो गया, है ना, ऑस्ट्रेलिया हो गया, भारत हो गया, अर्जेंटीना हो गया, कजाकिस्तान हो गया, अल्जीरिया हो गया, कुल दस कंट्री हो गए दोस्तों। ये आपका क्या है, घटते हुए क्रम में और वही क्रम में मैंने लिखा है। और अगर यही आरोही क्रम में जब पूछेगा तो आपको यहाँ से चलना होगा, अल्जीरिया होगा, कजाकिस्तान होगा, अर्जेंटीना होगा, भारत होगा, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया होगा, ब्राज़ील होगा, चीन होगा, यूएसए होगा और कनाडा, फिर इसके बाद रूस होगा। ये उल्टे क्रम में चलेगा तो आरोही क्रम का, यानी कम से ज़्यादा की तरफ, ठीक है। ओके, आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश, आ, कौन सा देश जो क्षेत्रफल में भारत से बड़ा नहीं है, भारत से बड़ा नहीं है, तो भारत से बड़ा कौन कौन है? देखिए रूस बड़ा है भारत से, कनाडा बड़ा है भारत से, ब्राज़ील बड़ा है भारत से, फ्रांस नहीं बड़ा है, यही फ्रांस हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। ओके दोस्तों, ये कौन सा है? फ्रांस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दक्षिण एशिया के निम्न देशों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे छोटा है? कहाँ के बारे में बात कर रहा है? दक्षिण एशिया की बात कर रहा है। दक्षिण एशियाई कंट्रीज के बारे में कह रहा है कि निम्न क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे छोटा है। चलिए दक्षिण एशियाई देश देखते हैं, क्षेत्रफल में सबसे छोटा कौन सा है। मालदीव की बात कर रहा है, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश। तो आप जरा देखिए, बांग्लादेश भी बड़ा देश है, भूटान भी बड़ा देश, श्रीलंका, मालदीव आप समझते हैं छोटा छोटा द्वीपीय देश आपका है, तो सबसे छोटा मालदीव हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, आपको ये पता होगा बहुत आसानी से। निम्नलिखित देशों में से किस की समुद्र तट रेखा सर्वाधिक लंबी है? किसकी सबसे ज़्यादा लंबी समुद्र तट रेखा है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए कौन किसके है, भारत की है, अपेक्षता देखिए कनाडा के कह रहा है, ऑस्ट्रेलिया या ब्राज़ील की बात कर रहा है। तो जान लीजिए सबसे लंबा तट जो होता है वो कनाडा का है। सबसे लंबा तट दोस्तों है किसका? कनाडा का है। ये काफ़ी लंबा लंबी दूरी का इसका क्षेत्रफल आपका है, लगभग दो लाख दो हज़ार, ठीक है, लगभग दो लाख दो हज़ार अस्सी किलोमीटर का क्षेत्रफल लंबी तट समुद्र तट सीमा है। तो कितना है लिख लीजिए चाहे तो आप, दो लाख दो हज़ार अस्सी किलोमीटर लंबी ये तट सीमा है किसकी? ऑस्ट्रेलिया, कनाडा की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा सर्वाधिक लंबी है? ठीक है, फिर वही बात क्वेश्चन आ गया आपका। तो ये क्वेश्चन किसकी सबसे लंबी रेखा है, मुझे लगता है रिपीट हो गया दो बार में, तो कनाडा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? अब बताइए, चाइना कह रहा है सबसे स्थलीय लंबी सीमा, बांग्लादेश कह रहा है, पाकिस्तान कह रहा है, नेपाल कह रहा है। तो निश्चित तौर से आपको मालूम है कि सबसे लंबी सीमा कौन, जो चारों तरफ से, तीनों तरफ से जो है घिरा हुआ है भारत से, कौन है? बांग्लादेश है आपका। तो अब जब उसके पास सबसे लंबी सीमा इसकी है, ठीक है। और इसकी लंबी सीमा के बारे में भी मैंने वीडियो में बताया है आपको, आप जान लीजिएगा। इसकी जो स्थलीय सीमा सबसे ज़्यादा लंबी सीमा कितना है? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लंबी सीमा है किसकी? सबसे लंबी सीमा है। दूसरे नंबर के जो स्थलीय सीमा है वो चीन के साथ हमारी साझा होती है, चाइना यानी चीन के साथ। तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर लगभग है ना, इकतालीस सौ किलोमीटर लंबी जो है तट सीमा है किसकी? बांग्लादेश की भारत के साथ, ठीक है। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सी, सीमा नहीं बनाता है? कौन सा देश जो है कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है? ठीक है, तो आपको ये देखना होगा कि कौन-कौन से देश हैं जो कैस्पियन सागर से सीमा बनाते हैं। तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि पांच ऐसे कंट्री हैं जो कैस्पियन सागर से सीमा बनाते हैं दोस्तों। पांच ऐसे क्षेत्र हैं जो कैस्पियन सागर से सीमा बनाते हैं। पहला क्या है? अजरबैजान, अजरबैजान, ठीक है। दूसरा है रूस, ठीक है। कजाकिस्तान, कजाखस्तान, ठीक है, कजाकिस्तान। तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, निस्तान, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान।
यहाँ पे देखिए आपका, ये आपका तो क्या बताया मैंने, तुर्कमेनिस्तान और फिर इसके बाद ईरान है। तो कुल टोटल आपके पांच कंट्री ये हो गए। फिर से मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ दोस्तों, ये अजरबैजान आ गया आपका, सॉरी अजरबैजान हो गया, रूस हो गया आपका, कजाकिस्तान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया और ईरान, ईरान, ठीक है, ईरान, ये शामिल है दोस्तों। ये पांच कंट्री हैं जो सीमा लगाते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, ईरान सीमा कह रहा है तो बिल्कुल तौर से ईरान लगाता है आपको। कजाकिस्तान भी देखिए इसमें कजाकिस्तान भी, इराक देखिए इसमें नहीं, इराक यहाँ दिया हुआ है तो बिल्कुल ये नहीं होगा दोस्तों, इराक नहीं होगा। और क्या क्या होगा फिर से आप देखिए, रूस के बारे में याद कर लीजिए, ईरान के बारे में याद कर लीजिए, बाकी तीन इसके पड़ोसी देश आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे, अजरबैजान, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रूस और ईरान, ये पांच देश हैं जो कैस्पियन सागर से सीमा साझा करते हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित कथनों, निम्नलिखित देशों में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगती है? देखिए बताइए किसकी लगती है? आर्मेनिया की लगती है क्या? अजरबैजान की लगती है? कजाकिस्तान की लगती है? तुर्कमेनिस्तान की लगती है? ये कौन सा है कंट्री? यही कंट्री आपका आर्मेनिया है जो नहीं लगती है, अभी मैंने आपको बताया। इसके अलावा दोस्तों कौन और तीन दो देश और हैं, फिर से यही याद कर लीजिए आप, रूस एक आपका है और क्या है, ईरान आपका है, ईरान। ये कितने हो गए पांच country, Kazakhstan, sorry Kazakhstan, Azerbaijan, Turkmenistan, रूस और ईरान, पांच कंट्री हैं आपकी जो कैस्पियन सागर से सीमा बनाते हैं आपके। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक के साथ इजराइल की साझी सीमा है? इजराइल के साथ किसकी साझी सीमा है, ये आपको बताना है आपको, ठीक है। इजराइल के साथ सीमा किसकी है आपको बताना है। आपको लेबनान है, सीरिया है, जॉर्डन है, मिस्र है, ये आपको बताना है क्या ये सही है। लेबनान, सीरिया, तुर्की, तुर्की, जॉर्डन, फिर इसके बाद साइप्रस, तुर्की, जॉर्डन, मिस्र, तुर्की, सीरिया, इराक और यमन, ये बताना आपको। बताइए ऑप्शन, ठीक है। चलिए मैं बता देता हूँ आपको। देखिए कौन कौन से कंट्री हैं, एक तो जान लीजिए लेबनान है, सीरिया है, जॉर्डन है और मिस्र है, ये चारों सीमा साझा करते हैं दोस्तों। लेबनान, सीरिया, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र, ये कहाँ से किससे सीमा साझा करते हैं? इसराइल से, ठीक है। यहूदी कंट्री है, आप जानते हैं अक्सर विवाद रहता है इन लोगों के बीच में, इस्लामिक कंट्री से इसका विवाद रहता है। तो क्या है, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र, ये पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन चीन का सीमावर्ती नहीं है? कौन सीमावर्ती नहीं है चीन का, ये आपको बताना है। तो भाई बताइए, चीन का रूस सीमावर्ती बिल्कुल है, पाकिस्तान सीमावर्ती, ये भी सीमावर्ती क्षेत्र है, ठीक है। वैसे देखेंगे आप तो पाकिस्तान नहीं पड़ता है सीमावर्ती, ये आप अगर ध्यान रखिए। वियतनाम, ये मंगोलिया पड़ता है, वियतनाम भी नहीं पड़ता आपका, वियतनाम भी स्थलीय सीमा नहीं, वियतनाम तो आपका समुद्री, समुद्र के माध्यम से बटा हुआ है दोस्तों, तो ये नहीं अभी इसमें तात्कालिक रूप से देख रहे होंगे तो इसकी स्थिति युद्ध की बनी हुई, तो ये भी नहीं है और पाकिस्तान भी नहीं है। पाकिस्तान कैसे हो जाता है उसकी सीमा पे, जो भारत का पीओके वाला हिस्सा है, पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला हिस्सा है, इसको ये इससे मिलता है। किससे मिल जाता है? चीन से मिलता है ये। और चूंकि पीओके पे भारत का अधिकार है नहीं, तो उस आधार पर क्या कहा जाता है कि ये सीमा बना लेता है पाकिस्तान से, उस आधार पर ये कहें तो बना लेता है। जबकि ये आयोग के हिसाब से दोनों ऑप्शन में यानी कि दूसरा और चौथा दोनों होना चाहिए, ये गलत क्वेश्चन दिया गया था, ठीक है। अगला है हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंग कौन-कौन से हैं, ये आपको बताना है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंग कौन-कौन से हैं, तो जान लीजिए दोस्तों, हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो है इसमें चार कंट्रीज आते हैं आपके, चार कंट्रीज आपके आते हैं। कौन-कौन से आते हैं मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे आपको, ये आपके कौन-कौन से, इसमें कौन-कौन से हैं, जिबूती है, जिबूती, जिबूती आपका है, इथोपिया है आपका, इथोपिया, इथोपिया, ठीक है, इरिट्रिया, इरिट्रिया है आपका, और सोमालिया, सोमालिया अक्सर लुटोरे के बारे में आपने पढ़ा होगा, सोमालिया। तो जिबूती, इथोपिया, इरिट्रिया और सोमालिया, ये आपके चार कंट्रीज हैं। अब आइए देखते हैं कौन कौन से ऑप्शन मिलता है। पहला कह रहा है अल्जीरिया, मोरक्को, पश्चिमी सहारा, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। लीबिया, सूडान और मिस्र, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। सोमालिया, इथोपिया, जिबूती, ये क्या कह रहा है, देखिए जिबूती, इथोपिया है, सोमालिया है और इरिट्रिया है, तो इरिट्रिया नहीं दिया है इसमें, ठीक है, इथोपिया तक दिया। ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा आपको, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, जिबूती, इथोपिया, इरिट्रिया और सोमालिया। फिर से एक बार, जिबूती, इथोपिया, इरिट्रिया और सोमालिया, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहलाते हैं कंट्रीज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। जाम्बिया की सीमा उभयनिष्ठ नहीं है, उभयनिष्ठ नहीं है, किसके साथ नहीं उपस्थित है, उभयनिष्ठ नहीं है, ये आपको बताना है। पहले कह रहा है क्या, नामीबिया के साथ, ठीक है, फिर कह रहा है अंगोला के साथ, तीसरा कह रहा है बोत्सवाना के साथ, चौथा कह रहा है मिस्र के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर किसके साथ नहीं है दोस्तों, निश्चित तौर से आप देखेंगे कि किसके साथ नहीं है। यहाँ पर आपका जो बनेगा वो क्या है, मिस्र, मिस्र के साथ साझा नहीं करता। जाम्बिया की जो सीमा है वो इसके साथ नहीं करता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि उभयनिष्ठ नहीं है। जाम्बिया जो आपका है कहाँ है, अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ठीक है, दक्षिण में स्थित एक स्थलबद्ध देश है, ठीक है, स्थलबद्ध देश है, ठीक है, ये बात थोड़ी सी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपको उभयनिष्ठ कहने की बात कह रहा था, तो ये मिस्र से नहीं करता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। <clears throat> निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए। विचार में क्या करना है, ये आपके चार देश दे रहे हैं, फिर कह रहा है कि सीमा एड्रियाटिक सागर से लगती है, एड्रियाटिक सागर से किसकी सीमा लगती है ये आपको बताना है। इसमें से ऑप्शन ले लीजिए किसकी किसकी सीमा लगती है आपकी एड्रियाटिक सागर से। तो कह रहा है आपका अल अल्बानिया है, क्रोएशिया है, बोस्निया हर्जेगोविना, ठीक है, फिर मेसिडोनिया, ये आपका बता रहा है, ठीक है, मेसिडोनिया आपका बता रहा है। ये आपको इसमें से देखना होगा कौन कौन से है। तो आप जान लीजिए कि कौन कौन सा आपका है। अल्बानिया है, ये बिल्कुल लगता है उससे सीमा बनाता है। क्रोएशिया भी सीमा बनाता है, ठीक है, और बोस्निया भी सीमा बनाता है। मेसिडोनिया सीमा नहीं बनाता है, किससे नहीं बनाता? एड्रियाटिक सागर से नहीं लगती है इसकी सीमा मेसिडोनिया की, ठीक है। बाकी किसकी लगती है? बोस्निया हर्जेगोविना की, क्रोएशिया की, अल्बानिया की, इसकी सीमा लगती है दोस्तों, ठीक है। तो इस हिसाब से पहला, दूसरा, तीसरा जो भी ऑप्शन में आपका दिया है कूट में, तो तीसरा बिल्कुल आपका वन टू थ्री वाला दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा बाल्कन देश नहीं है, ठीक है, बताना है आपको, बाल्कन कंट्रीज़ के बारे में बताना है, ठीक है। तो बाल्कन कंट्रीज़ में जो है कौन कौन से कंट्री है ये आपको देख करके समझ लेना होगा। ऑप्शन दीजिए कौन कौन से हैं आपके। <coughs> ऑप्शन है आपका स्लोवेनिया, रोमानिया, बुल्गारिया और ऑस्ट्रिया। ये बाल्कन कंट्रीज़ में इनमें से कौन सा नहीं शामिल है, ठीक है। तो आप जान लीजिए कि पहली चीज़ तो कौन कौन से देश शामिल होते हैं ये आप जान लीजिए, ठीक है। तो लगभग करीब में आठ कंट्री आपके हैं जो कि इसमें बाल्कन देशों में आपके आते हैं। तो वो बाल्कन कंट्रीज़ के बारे में आप नोट कर लीजिए, पहले पेन उठाइए, नोट करिए इसको। क्या है? अल्बानिया है, पहला नाम लिखिए अल्बानिया, अल्बानिया है, ठीक है। दूसरा आपका है बुल्गारिया, बुल्गारिया, बुल्गारिया है। और अगला है बोस्निया, बोस्निया, बोस्निया हर्जेगोविना, हर एक ही नाम है ये, दोनों एक ही कंट्री है, हर्जेगोविना, हर्जेगोविना। तो क्या हो गया? अल्बानिया हो गया, बुल्गारिया हो गया, बोस्निया हो गया, हर्जेगोविना हो गया, ग्रीस है, ग्रीस जिसे एथेंस कहा जाता था पहले दोस्तों, ग्रीस, ग्रीस है, क्रोएशिया, क्रोएशिया, सर्बिया, सर्बिया, ठीक है, सर्बिया। इसके अलावा स्लोवेनिया, स्लोवेनिया, रोमानिया, रोमानिया, ठीक है, ये सभी शामिल हैं, ठीक है। ये सब सभी और भी कुछ देश आते हैं, तो ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देश आपके हैं जो बाल्कन देश में जो है आते हैं, ठीक है। बाल्कन देश में आता क्या नहीं है दोस्तों, जो मैंने बताया आपको, यहाँ पर जो ऑस्ट्रिया दे रहा है ना, ऑस्ट्रिया नहीं बाल्कन देशों में आता है, बाल्कन देशों में ऑस्ट्रिया नहीं शामिल है। कौन कौन से शामिल हैं?
अल्बानिया है, ठीक है, बुल्गारिया आपका है, ठीक है, ग्रीस आपका है, बोस्निया आपका है, ठीक है, बुल्गारिया आपका है, बोस्निया आपका है, बोस्निया हर्जेगोविना एक ही नाम है, बोस्निया हर्जेगोविना आपका है, ठीक है, ग्रीस है, क्रोएशिया है, ठीक है, सर्बिया आपका है, स्लोवेनिया आपका है, ठीक है, रोमानिया आपका है। ये सब कंट्रीज आपके बाल्कन कंट्रीज के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर ऑस्ट्रिया नहीं था, तो ये है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में निम्नलिखित देशों में से कौन मध्य अमेरिका में स्थित नहीं है? मध्य अमेरिका में कौन सा देश नहीं है, स्थित है मध्य अमेरिका में? तो आपको बताना है मध्य अमेरिका, बताइए जरा। पनामा है, होंडू होंडुरास है, सियरा लियोन है, ये तीन कंट्री आपका दे रहा है, कौन सा बताना है इसमें से। एक चौथा भी आपका है ग्वाटेमाला, तो ये जान लीजिए ग्वाटेमाला जो माला जो है ये भी आपका मध्य अमेरिकी देश है। पंपास पनामा नहर तो आप जानते हैं मध्य अमेरिका से गुजरती है। अब बचा आपका होंडुरास और सियरा लियोन, तो यहाँ पर कौन सा होगा? सियरा लियोन जो होगा ये आपका अफ्रीका में पड़ता है, सियरा लियोन, ठीक है। सियरा लियोन अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिमी भाग में स्थित है। सियरा लियोन ये कहाँ पर है? अफ्रीका। बात हो रही है अमेरिका की, अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिमी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है ये, तो सियरा लियोन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित देशों में से कौन लिथुआनिया का सीमावर्ती नहीं है? लिथुआनिया का सीमावर्ती नहीं है दोस्तों, ये बताना है। तो थोड़ा मैप की जानकारी होगी तभी आप इस प्रश्नों को कर पाएंगे आप। इससे आपको प्रेरणा प्रेरणा लेकर के दोस्तों मैप को अच्छी तरीके से समझना होगा और फिर आपको इसमें एक अच्छी बढ़त आपको मिल जाएगी, ठीक है। क्या कह रहा है आपका, तो कौन नहीं है, कौन सा लिथुआनिया की सीमा नहीं लगाता है? तो लिथुआनिया की जो सीमा नहीं लगाता है वो आपको बताना है। बेलारूस है, पोलैंड है, यूक्रेन है, लाटाविया। तो देखिए सब लगाते हैं, लाटाविया लगाता है, पोलैंड लगाता है, बेलारूस लगाता है, यूक्रेन नहीं लगाता है दोस्तों, ठीक है, यूक्रेन नहीं लगाता है ये, तो ये आपका गलत हो जाएगा, मतलब ये यहाँ पर ऑप्शन यही होगा जो कि आपको बताना है, ठीक है। कौन सा देश? यूक्रेन। अगला दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। दो स्टेटमेंट दे रहा है, दोनों में से कौन से स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। पहला कह रहा है ग्रेट ब्रिटेन में इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड आते हैं, ये आपको बता रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, ठीक है। ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत ये गलत कह रहा है, ठीक है, ये गलत कह रहा है। अगला देखिए, इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम के कुल क्षेत्रफल का साठ प्रतिशत से कम है, कम फैला हुआ है, ये आपका ये भी सही है। लगभग करीब में साठ प्रतिशत से, लगभग करीब में इसके बारे में यूनाइटेड किंगडम में लगभग चौवन प्रतिशत का विस्तार है, साठ प्रतिशत से कम है, यानी चौवन प्रतिशत से कम भी हो का विस्तार है यहाँ पर। ये साठ प्रतिशत से कम कह रहा है जो कि गलत कह रहा है। लगभग करीब में पचास परसेंट के आसपास जो है यूनाइटेड किंगडम में कुल क्षेत्रफल इंग्लैंड का आता है। और इसके अंतर्गत देश कौन कौन से आते हैं तो ये आप जान लीजिएगा। ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत आपका इंग्लैंड आता है, वेल्स आपका आता है, फिर स्कॉटलैंड आता है आपका, ठीक है। ये तीन कंट्रीज आते हैं, उत्तरी आयरलैंड नहीं आता है दोस्तों, ठीक है।
उत्तरी आयरलैंड इसमें नहीं शामिल है, तो ये आपका बिल्कुल हट जाता तो आपका सही हो जाता। क्या क्या आ जाता है ग्रेट ब्रिटेन में? इंग्लैंड आ जाता है, वेल्स आ जाता है, स्कॉटलैंड आ जाता है। ये तीनों मिल करके क्या करते हैं? ग्रेट ब्रिटेन का निर्माण कर देते हैं, ठीक है। और ये अगर आप लोग इसमें अगर इसको उत्तरी अमेरिका को भी, उत्तरी आयरलैंड को भी अगर शामिल कर लेते हैं, उत्तरी आयरलैंड को शामिल कर लेंगे तो ग्रेट ब्रिटेन नहीं हो जाएगा, यूके हो जाएगा, यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा। तो इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड को जोड़ करके यूके कहलाता है दोस्तों। क्या कहलाता है? यूके, यूनाइटेड किंगडम कहलाएगा। और ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत ये नहीं आते हैं चारों, ग्रेट ब्रिटेन में सिर्फ तीन आते हैं, इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड का हिस्सा आता है। क्लियर है आपको? ठीक है। तो क्या क्या हो गया? इंग्लैंड हो गया, वेल्स हो गया, स्कॉटलैंड बराबर ग्रेट ब्रिटेन हो जाएगा। अगर यूनाइटेड किंगडम कहेंगे तो इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड को भी इसमें मेंशन कर लेंगे, जोड़ लेंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आपका क्या हो जाएगा इसमें? पहला गलत हो जाएगा, दूसरा सही हो जाएगा, तो यानी कि ऑप्शन टू इज राइट. अगला, निम्नलिखित में से किसे ओशिनिया के नाम से अभिहित देशों के भौगोलिक समूह में सम्मिलित नहीं किया जाता है? ठीक है, किसे ओशिनिया के नाम से अभिहित देशों में भौगोलिक, तो ओशिनिया के अंतर्गत कौन-कौन से आते हैं दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो ओशिनिया के नाम से जो भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत चौदह देश आते हैं दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहूँगा चौदह देश आते हैं, ठीक है, जिन्हें मतलब जो है ये इसी चीज़ में आपको रखना होगा। और इसी को ही ओशिनिया जो आपका क्षेत्र है, ओशिनिया क्या कह रहा है, कौन से इसमें शामिल नहीं? इंडोनेशिया है, माइक्रोनेशिया, माइक्रोनेशिया है, मेलानेशिया है और ऑस्ट्रेलिया है। तो कौन नहीं होगा इसमें शामिल, आपको बताना होगा। तो देख लो ऐसा है दोस्तों ना, इसमें इंडोनेशिया को छोड़ करके बाकी सभी शामिल हो जाएंगे। किसमें? इंडोनेशिया को छोड़ करके सभी आएंगे। तीन उपमहाद्वीपों में चौदह देशों को तीन उपमहाद्वीपों में बांटा गया है दोस्तों। ये चौदह देश जो हैं तीन महाद्वीपों में बांटा है। एक है मेलानेशिया आपका, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है मेलानेशिया, मैं यहीं पे टिक कर दे रहा हूँ, मेलानेशिया है। माइक्रोनेशिया है आपका, और पालिनेशिया, पॉलिनेशिया या कहीं कहीं पालिनेशिया, पालिनेशिया या पॉलिनेशिया, ठीक है, मोलिनेशिया, ये तीन भागों में बटा है। तो कौन कौन? माइक्रोनेशिया, मलेशिया, मेलानेशिया और पॉलिनेशिया। पॉलिनेशिया, ये तीन आपके क्षेत्रों में बटा है। इन तीन जो उप क्षेत्र बांटे गए हैं आपके ओशिन, ये ये सब किसके अंतर्गत चौदह देश आते हैं। देखो ओशिनिया, एक बार ध्यान से समझ लो, यहीं पे मैं अच्छे से समझा दे रहा हूँ आपको। देखिए, ओ ओके, आपका आ रहा है क्या? ओ सीनिया, सीनिया, ओसिनिया, ओसिनिया के अंतर्गत आपके दो तीन कंट्रीज आते हैं। ओसिनिया में जान लीजिए अंतर्गत चौदह देश हैं, यहाँ आप समझिए ऐसे। अब इसमें तीन उपभागों में इसको बांटा गया, चौदह देशों को तीन उपभागों में बांटा गया है। एक आपका है मेलानेशिया, मेलानेशिया यहाँ पर दिखा लिखा हुआ है मेलानेशिया, इसको नंबर एक पे रखेंगे। दूसरे नंबर पर आपका क्या है माइक्रोनेशिया, और तीसरे नंबर पर आपका यहाँ पर देखिए मैंने बताया ना, यहाँ पर यहाँ पे दूसरे नंबर माइक्रोनेशिया लिख लीजिए आप, तो लिख दे रहा हूँ मेलानेशिया, नेशिया मेलानेशिया है। और दूसरे नंबर पर माइक्रोनेशिया, यही जो लिखा है माइक्रोनेशिया, माइक्रोनेशिया। और तीसरे नंबर पर आपका जो है पॉलिनेशिया, क्या पॉलिनेशिया, पॉलिनेशिया, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, तीन ही आपके पड़ते हैं। तो इस पॉलिनेशिया इस वाले हिस्से में जो आपका है ऑस्ट्रेलिया भी आ जाता है, इंडोनेशिया नहीं आता है केवल दोस्तों, तो ये इंडोनेशिया आपका हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। ओशिनिया का ही क्लासिफिकेशन मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया और पॉलिनेशिया आपके हैं, ठीक है, ये तीनों इसी के सब भाग हैं। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्कैंडिनेवी देशों के समूह में नहीं है? स्कैंडिनेवियाई देशों के समूह में कौन नहीं है? ठीक है, स्कैंडिनेवियाई देशों में आपको ऑप्शन देना होगा, स्कैंडिनेवियाई देश कौन कौन से हैं आपके। <clears throat> तो इसमें देखिए तीन देशों को आप लोग रखा जाता है स्कैंडिनेवियाई देशों में, नॉर्वे, स्वीडन और उत्तरी फिनलैंड को, ठीक है। मूल रूप से अगर देखा जाए, भौगोलिक दृष्टिकोण से अगर देखेंगे इस स्कैंडिनेवियाई देशों में, क्या कह रहा है इसमें, भौगोलिक पूछा है या क्या पूछा है इसमें, देशों के समूह में सम्मिलित नहीं है, तो सम्मिलित नहीं है तो क्या क्या है देखिए कौन कौन शामिल है। पहले देखिए भौगोलिक दृष्टिकोण से अगर बात करेंगे तो क्या होगा, नॉर्वे होगा, स्वीडन, स्वीडन, नॉर्वे, स्वीडन और उत्तरी फिनलैंड, फिनलैंड ऐसे कर लीजिए आप, फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये आपके तीन आपके कंट्री हो गए, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड हो गए, ठीक है। लेकिन भाषाई आधार पर अगर करेंगे दोस्तों तो स्कैंडिनेवियाई देशों की बात करेंगे तो इसमें और भी देश आपके शामिल हो जाते हैं। इसमें स्वीडन, नॉर्वे और डेनमार्क, ठीक है। इसमें फिर क्या स्वीडन हो जाएगा, नॉर्वे हो जाएगा, फिर डेनमार्क को भी शामिल कर लिया जाता है इसमें, डेनमार्क, डेनमार्क, ठीक है। बाकी आपका है नॉर्वे है, स्वीडन है, डेनमार्क भी इसमें शामिल हो जाता है। क्या कर लेंगे आप लोग कि अगर लैंग्वेज के आधार पर, भाषाई आधार पर अगर करेंगे तो स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क को शामिल कर लिया जाता है, ठीक है। और अगर इसी में दोस्तों सांस्कृतिक आधार पर करेंगे, देखिए तीन क्लासिफिकेशन किया गया है इसमें, सांस्कृतिक आधार पर स्कैंडिनेवियाई देश की बात करेंगे तो स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे केवल तीन देशों के। तो मैं फिर से एक बार आपको समझा दे रहा हूँ, यहाँ पे ऐसे समझ लीजिए आप लोग क्या है। अगर पूछेगा, ध्यान से समझिए, अगर पहले इसने पूछ लिया कि आपको भौगोलिक दृष्टि से, तो भौगोलिक दृष्टि की जब बात करेगा, भौगोलिक मैंने लिख दिया, भौगोलिक दृष्टि से आप समझिएगा भौगोलिक है ये, इसमें कौन कौन सा देश आएगा, तब आएगा आपका नॉर्वे, ध्यान समझिएगा नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड आ जाएगा, फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड, ये तीन कंट्री आ जाएगा। लेकिन अगर ये भाषाई आधार पर कहेगा तब क्या हो जाएगा? अगर भाषाई आधार पर कहता है तब तब हो जाएगा स्वीडन, स्वीडन हो जाएगा, नॉर्वे हो जाएगा, स्वीडन, नॉर्वे और डेनमार्क हो जाएगा, डेनमार्क, ये आपका हो जाएगा तीन, ठीक है। ये तीन तीन कंट्री ही केवल रखेंगे इसमें भाषाई आधार पर। और अगर दोस्तों सांस्कृतिक और ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक, ऐतिहासिक आधार पर कर लेंगे तब इसके अंतर्गत कौन-कौन से देशों, देशों को शामिल किया जाएगा दोस्तों? तब यहाँ पर स्वीडन होगा, स्वीडन होगा, डेनमार्क होगा, डेनमार्क हो जाएगा और नॉर्वे, नॉर्वे, ये आपके कंट्री आएंगे, बस इतना जान लीजिए, ठीक है। ये आपके इसके अंतर्गत आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको बताना क्या है कि इस कंट्री देशों के समूह में शामिल नहीं है। तो देखिए आपने कहा डेनमार्क है, फिनलैंड है और जो है नॉर्वे आपके बारे में बात कर रहा है, तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? स्वीडन। यहाँ पर फिनलैंड जो है, ये फिनलैंड जो नहीं होगा, देशों के समूह में शामिल नहीं है, तो फिनलैंड आपका नहीं होगा यहाँ पे शामिल, ठीक है, फिनलैंड आपका नहीं होगा देशों के समूह में कहा है ना दोस्तों, तो ये इसका फिनलैंड इसी कारण से यहाँ नहीं हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से अफगानिस्तान के साथ किस देश की सीमा नहीं लगती है? अफगानिस्तान के साथ बिल्कुल बताइए आप, जवाब आपके सामने है, क्वेश्चन आपके सामने है। तजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और रूस है। तो किसकी सीमा नहीं लगती है? रूस की सीमा नहीं लगती है। आप जान रहे होंगे सवाल को बिल्कुल अच्छी तरीके से, रूस की सीमा नहीं लगती है दोस्तों, तो ये ऑप्शन हो गया आपका करेक्ट। अगला है, भारत और चीन के मध्य, भारत और चीन के अतिरिक्त, सॉरी अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन से समूह में दिए गए देशों में म्यांमार की सीमावर्ती हैं? ठीक है, कौन सा इसमें म्यांमार का सीमावर्ती देश है आपका, ये बताना है। क्या कह रहा है इसमें? पहले में कहा है भारत और चीन के अतिरिक्त, कहा है इसमें यूज किया भारत और चीन, यहाँ भारत लिखा है और चीन लिखा है, ये भारत और चीन के अतिरिक्त की बात क्या है इसमें से, हालांकि उससे कोई रिलेशन नहीं है क्योंकि ऑप्शन के आधार पे आपको देखना होगा। तो कह रहा है बांग्लादेश दे रहा है, थाईलैंड, वियतनाम, तो बांग्लादेश हो सकता है, कभी नहीं हो सकता क्योंकि बांग्लादेश आप देखें कहाँ पे है। फिर इसमें क्या है, कंबोडिया है, लाओस है, मलेशिया है, मेलानेशिया है, तो ये भी आपका बिल्कुल नहीं हो पाएगा, ये भी गलत आपका ऑप्शन हो जाएगा। फिर थाईलैंड, वियतनाम, मले, मेले, मलेशिया है, ये भी गलत हो जाएगा आपका। थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश आपकी बात कह रहा है, तो ये आपका हो सकता है आपका कहाँ से कह रहा है, अच्छा हाँ म्यांमार की बात अगर कह रहा है तो हाँ म्यांमार नीचे वाले हिस्से में बांग्लादेश से भी मिलता है दोस्तों, मैंने यहाँ पर शब्द यूज कर दिया था, नहीं मिलता है, बांग्लादेश नीचे वाले हिस्से से मिलता है, ठीक है, उस वाले हिस्से में देखेंगे तो मिलता है वहाँ से, जो म्यांमार की सीमा कोको द्वीप वगैरह की तरफ जाती है तो वहाँ से मिलता है, तो थाई यहाँ पर ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है, अगला है भूमध्य सागर निम्नलिखित में से किस देश, किन देशों की सीमा है? भूमध्य सागर निम्नलिखित में से किन देशों की सीमा है, किस देशों की सीमा है ये आपको बताना है। क्या कह रहा है, भूमध्य सागर किन की सीमा वाले, यानी कौन से देश सीमा लगाते हैं उसको, ठीक है, ये आपको बताना है। भूमध्य सागर से किन देशों की सीमा लगती है। तो क्या कह रहा है, पहला इराक कह रहा है, दूसरा कह रहा है जॉर्डन, लेबनान और सीरिया। तो आप बताएं जरा हमको कि कौन कौन से देशों की सीमा लगती है। तो लेबनान की सीमा लगती है भाई, ठीक है, इसके बाद सीरिया की सीमा लगती है, इराक की सीमा नहीं लगती भूमध्य सागर से, ना ही जॉर्डन की सीमा लगती है। तो जॉर्डन और ये दोनों की सीमा आपका नहीं होगा, ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा आपका लेबनान और सीरिया। तो यानी तीसरे चौथे का जो ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा आपका। देखिए कौन सा है, तीसरे चौथे का, नहीं option third is right answer, ठीक है, ये तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित देशों में से कौन अफ्रीकी महाद्वीप में स्थित, स्थित है, नहीं स्थित है, ठीक है, तो कौन नहीं स्थित है दोस्तों बताना है आपको। अफ्रीका महाद्वीप में कौन नहीं स्थित है आपका, आपको ये आपका जो कंट्रीज़ हैं आपके अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है, ठीक है। तो कह रहा है गैबन आपका पहला कह रहा है, गैबन है कंट्री, लाइबेरिया है, बोत्सवाना है और अंगोला है। ये आपको बताना है अंगोला, कि इसमें से जो है चीज़ें आपको देखनी होंगी, ठीक है। तो दोस्तों एक चीज़ इसमें देखिए कि यहाँ सारे कंट्री जो आपके हैं ना, ये सभी अफ्रीका में मिलते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो पूछा है कि देशों में से कौन सा अफ्रीका महाद्वीप में नहीं स्थित है, तो ये चारों देश यहाँ पर ऑप्शन कोई त्रुटिपूर्ण हो गया है, कोई एक कंट्री आप ले लीजिए। चलिए मैं इसको अंगोला की जगह पर मैं यहाँ पर गुयाना मान लेता हूँ, गुयाना, गुयाना अगर कंट्री आप मान लेंगे तो ये फिर आपका हो जाएगा, ठीक है। गुयाना आपका दक्षिण अमेरिकी कंट्री होता है, कोई भी और अमेरिका, अमेरिका, ठीक है, दक्षिण अमेरिकी कंट्री हो जाएगा गुयाना, तो ये सही हो जाता है। वैसे चारों सही हैं, सभी अफ्रीका में मिलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश आपको बताना है, इनमें से कौन सा है? भौगोलिक में से कौन सा देश भौगोलिक, ठीक है, भौगोलिक नहीं भौगोलिक मतलब शब्द है, भौगोलिक शब्द कौन सा है? भौगोलिक, भौगोलिक, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित देश सबसे बड़ा देश है, तो न्यूजीलैंड है, ये सीमा लगाता है। जापान, हाँ जापान आप देखेंगे ना दोस्तों, यहाँ पर जापान क्या होता है, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित देश है, यानी किसी से सीमा नहीं लगाता। तो जापान आप देख रहे हैं द्वीपीय देश है, जो जापान जो है द्वीपीय देश है, ये किसी सीमा नहीं लगाता, तो ये करेक्ट आंसर यही हो जाएगा आपको। फिलीपींस है, क्यूबा है, ये सब सीमा लगा देते हैं आपको कहीं ना कहीं आसपास से, लेकिन ये आपका जापान है जो द्वीप नहीं लगाता है किसी सीमा, तो यहाँ पर आपका Japan answer is right answer हो जाएगा।
अगला है दोस्तों, सर्वाधिक उत्तर, उत्तरी दक्षिणी लंबाई अक्षांश वाला देश कौन सा है, आपको बताना उत्तर दक्षिण में। तो निश्चित तौर से आप देखिए उत्तर दक्षिण में रूस है, चिली है, चीन है, ब्राज़ील है, तो कौन होगा? रूस होगा, सबसे बड़ा देश है आपका, इसमें कोई सोचने की ज़रूरत आपका। लेकिन क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर उत्तर दक्षिण की बात कह रहा है, ओ सॉरी, यहाँ पर पूरा पश्चिम में है ना। देखिए ये आपका क्या है, रूस ऐसे ऐसे में है दोस्तों। यहाँ सवाल में पूछा है, सवाल में पूछा है, ये देखिए क्या कह रहा है, उत्तर, उत्तर दक्षिण की लंबाई में कह रहा है, यानी उत्तर दक्षिण का मतलब हो गया यानी इस रूप में। तो इस रूप में सबसे बड़ा देश कौन हो जाएगा? चिली। चिली का तटों पे आप देख रहे हैं, दक्षिणी अमेरिका का चिली कंट्री पूरी लंबाई में आपका फैला हुआ, तो ये आपका चिली हो जाएगा, चिली इज राइट आंसर. पूरा पश्चिम कहता तो रूस सही था। अगला है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है, आपको सुमेलित नहीं है बताना है आपको। डेनमार्क आपका दे रहा है, पहले पहला कह रहा है सुमेलित नहीं है, डेनमार्क कह रहा है ग्रीनलैंड, ठीक है, ये सुमेलित नहीं है। तो दूसरा कह रहा है आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया कह रहा है मार्टिनिक कह रहा है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया कह रहा है मार्टिनिक। तीसरा कह रहा है सांता क्रूज यूएसए, ठीक है, तो सांता क्रूज यूएसए। और चौथा कह रहा है क्रिसमस द्वीप ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो आपको यहीं से मैं आपको जवाब देता चल रहा हूँ, ये क्रिसमस द्वीप ऑस्ट्रेलिया सही है, सांता क्रूज आपका यूएसए ये भी सही आपका है। और आपका इसमें अगर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया जो है मार्टिनिक, जो ऑस्ट्रेलिया है ना, ये मार्टिनिक इसमें बता रहे हैं, जो कि मार्टिनिक द्वीप कैरेबियन, मार्टिनिक जो द्वीप है ये कैरेबियन सागर के पूर्व में स्थित है। तो जबकि ऑस्ट्रेलिया के मार्टिनिक जो कह रहा है ये कैरेबियन में है, कैरेबियन, कैरेबियन सागर के स्थित वाले क्षेत्र है, तो ये ऑस्ट्रेलिया ये गलत हो जाएगा आपका। और पहला में जो कह रहा है आपका डेनमार्क जो है ग्रीनलैंड जो कह रहा है, डेनमार्क अधीन बिल्कुल है, डेनमार्क ग्रीनलैंड के अधीन है, ये सही आपका आंसर है। तो आपका बिल्कुल सही पहला ऑप्शन सही हो गया, तीसरा चौथा भी सही हो गया, केवल ऑस्ट्रेलिया वाला मार्टिन जो कह रहा है जो कि कैरेबियन द्वीप समूह होना चाहिए, यहाँ पर ये सही हो जाता, ठीक है, ये गलत है आपका, बाकी सब सही है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपका सॉरी सेकंड लास्ट, अरे फिफ्टी क्वेश्चंस की श्रृंखला है दोस्तों, सॉरी मुझे लगा कि ये क्वेश्चन जो है फोर्टी क्वेश्चंस का है, क्षमा चाहेंगे आप लोगों से। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चंस को। दोस्तों दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आइए क्वेश्चन सीरीज जो है पचास क्वेश्चन की है, मुझे लगा दोस्तों ये फोर्टी क्वेश्चंस की सीरीज है, तो फिर मैंने ऐसा कह दिया आपको। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। सूची वन सूची टू से सुमेलित कीजिए तो नीचे दिए गए कोड की सहायता से उत्तर का चयन कीजिए। ये आपको जवाब देना है इसका। पहला क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, विश्व के द्वीप, यहाँ पर ये नंबरिंग थोड़ी मिस हो गई है दोस्तों, one two three and four ये होगा आपका, ठीक है। ये आपका द्वीप है और स्वामित्व वाले देश के बारे में बताना है। तो एल्यूशियन द्वीप पर किसका स्वामित्व है ये आपको कूट बताना है। तो कह रहा है रूस, तो ठीक है, क्या है रूस का है क्या एल्यूशियन द्वीप पर क्या रूस का स्वामित्व है? चलिए अभी बताइए, मैं फिर देखता हूँ आपको। फिर बियर द्वीप की कह रहा है डेनमार्क कह रहा है, क्या इसका स्वामित्व है क्या? ठीक है, इसके बाद में कह रहा है ग्रीनलैंड, फिर कह रहा है नॉर्वे, क्या इसका स्वामित्व है क्या? फिर कह रहा है फ्रेंच जोसेफ द्वीप, द्वीप यूएसए, फ्रेंच द्वीप यहाँ पर होगा, फ्रेंच जोसेफ द्वीप जो है वो हो जाएगा यूएसए। तो क्या इसमें से करेक्ट क्या है? तो इसमें कूट में आपको जवाब देना होगा। देखिए इसमें जवाब देना है कि क्या किसका कौन सा सही है, यानी कि आपको एक तरफ से इसमें मिलान करना होगा दोस्तों। यहाँ पर ये शब्द जो क्वेश्चंस हैं आपके, ये मिलान करने वाले किसके हैं, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। विश्व, यहाँ पर तो ये आपका देश हो जाएगा एल्यूशियन, इसको हटा दीजिए यहाँ से, तो आसान कन्फ्यूजन नहीं होगा आपको, ठीक है, इसको हटा दीजिए। एल्यूशियन द्वीप कहाँ पड़ता है दोस्तों? एल्यूशियन द्वीप यूएसए में है दोस्तों, यूएसए इसका करेक्ट होगा यूएसए, ठीक है। बियर द्वीप के बारे में कह रहा है तो बियर द्वीप कहाँ है? नॉर्वे है, नॉर्वे, नॉर्वे हो जाएगा, बियर द्वीप नॉर्वे हो जाएगा। एल्यूशियन द्वीप यूएसए हो जाएगा। ग्रीनलैंड आपका है तो डेनमार्क आपने नाम सुना ही होगा, डेनमार्क आपको पता है, ने डेनमार्क है। और फ्रेंच जोसेफ द्वीप की बात हो रही है, ये आपका पड़ता है रूस में, रूस में, तो ये आपका कूट इस तरह से बन जाएगा। एल्यूशियन द्वीप का हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा यूएसए, ठीक। बियर द्वीप की बात हो जाएगी तो बियर द्वीप आपका नॉर्वे में आ जाएगा, ठीक, बियर द्वीप नॉर्वे आ जाएगा। ग्रीनलैंड की बात होगी तो डेनमार्क चला जाएगा और फ्रेंच, फ्रेंच जोसेफ की बात हो जाएगी तो रूस चला जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। तो इस आधार पे जो भी आपका ऑप्शन बनेगा वो कूट आप बना लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। ये कह रहा है निम्नलिखित, निम्नलिखित योग में पर विचार कीजिए कीजिए क्षेत्र जो कभी-कभी समाचार देशों में उल्लेखित होते हैं वे कौन से हैं, ये आपको बताना है। अक्सर कौन से होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका बताना, कौन से सुमेलित हैं, सुमेलित हैं, क्या करना है इसमें, सुमेलित हैं बताना है। तो कौन-कौन से देश जो समाचार पत्रों में उल्लेखित होते हैं और वो मतलब सुमेलित भी हैं, तो इसमें सुमेलित क्या करना है आपको, ये बताना है आपको। तो देखिए कैटालोनिया स्पेन, ये आपका सुमेलित है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है आपका क्रीनी, क्रीमिया कह रहा है हंगरी, ये सुमेलित नहीं है आपका। आपके क्या फिर कह रहा है मिडानाओ, ये फिलीपींस, ये सुमेलित है दोस्तों, ठीक है, ये भी सुमेलित है। और फिर ओरि, ओरिमिया नाइजीरिया कह रहा है, ये आपका सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो दो सुमेलित नहीं है, दो सुमेलित हैं, यानी पहला और तीसरा सुमेलित है, बाकी सुमेलित नहीं है दोस्तों। तो पहला और तीसरे का ऑप्शन सी में है, ये करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा आंसर आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। 42 नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश, निम्नलिखित में से कौन सा देश एक देश भौगोलिक रूप से अमेरिका में स्थित होने पर भी राजनीतिक रूप से यूरोप का एक भाग है, ठीक है। कहाँ पर शामिल होने के लिए? भौगोलिक रूप से अमेरिका में शामिल होने के बाद में भी, भौगोलिक रूप से अमेरिका में शामिल होने के बाद में भी, भौगोलिक रूप से अमेरिका में शामिल होने के बाद में राजनीतिक दृष्टि से यूरोप में है आपका, तो आपका क्या हो जाएगा? किनारी आइसलैंड, ये कह रहा है ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड, फिर आइसलैंड, फिर क्यूबा। तो यहाँ पर देखिए अमेरिका में जो स्थित देश है, यू महाद्वीप में क्या ग्रीनलैंड आप देख रहे हैं ना, ग्रीनलैंड में किसका आधार अधिकार है दोस्तों? डेनमार्क का आपका अधिकार है। तो यहाँ पर अमेरिका राजनीतिक तौर पे तो है वो कहाँ पर, यूरोप का कंट्री है, लेकिन स्थिति के आधार पर देखेंगे तो यूरोप का है, मतलब ये हिस्सा बनेगा, ये कहाँ पे बनेगा? राजनीतिक दृष्टि से यूरोप का हिस्सा है और लोकेशन के आधार से अमेरिका का हिस्सा है, तो ग्रीनलैंड हो जाएगा आपका, यहाँ पर आंसर ग्रीनलैंड का हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा स्थल अवरुद्ध दोष देश नहीं है, यानी स्थल अवरुद्ध देश कौन सा नहीं है? अफगानिस्तान, ये बिल्कुल है आपका दोस्तों स्थल अवरुद्ध, यानी स्थल अवरुद्ध देश की परिभाषा ये होती है कि उसके सारे तट, मतलब उसका पूरा सारे हिस्से, चाहे पूर्वी पश्चिमी उत्तरी दक्षिणी, ये कहीं से भी जल से ना घिरा हो, हर तरफ से स्थल से घिरा हो, हर तरफ से स्थलीय क्षेत्रों से सीमा इसकी साझा हो रही हो, तो स्थल रुद्ध देश कहेंगे। जो समुद्री सीमा जिस देश की ना हो वही स्थल रुद्ध देश है, ठीक है। तो अफगानिस्तान है आपका स्थल रुद्ध देश। फिर इसके बाद कह रहा है क्या, लाइबेरिया ये नहीं है आपका, लाओस ये भी है, लग्जमबर्ग ये भी है, स्थल रुद्ध देश है दोस्तों, लाइबेरिया स्थल रुद्ध देश नहीं है आपका, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक अफ्रीका का स्थल वृत्त देश है? स्थल वृत्त देश के बारे में कह रहा है, स्थल वृत्त यानी कि वही बात हो गई आपका, ठीक है, स्थल वृत्त को ही, स्थलावृत्त को ही या स्थल वृत्त को ही स्थल अवरुद्ध देश कहते हैं। आप ये शब्द समझ लीजिएगा, ये कौन सा है, स्थल स्थलावृत्त है, इसी को ही आप कहते हैं अवरुद्ध दोष, स्थल अवरुद्ध देश, अवरुद्ध, स्थल अवरुद्ध, स्थल अवरुद्ध देश या स्थलावृत्त देश, ठीक है। तो इसमें बताना आपको अंगोला है, केन्या है, चाड है, सेनेगल है, इनमें से आपको बताना है कौन है। तो चाड जो है आपका कौन सा है, चाड जो देश है ये क्या है, ये आपका स्थल अवरुद्ध देश है, केवल चाड आपका पड़ता है स्थल अवरुद्ध देश, बाकी अंगोला, केन्या और सेनेगल ये सभी समुद्री तट से लगते हैं आपके, ठीक है। अगला है दोस्तों, दक्षिण पूर्व एशिया में निम्न में स्थल अवरुद्ध देश है केवल कौन सा देश, कोई एक देश इसमें है केवल स्थल अवरुद्ध देश है, ठीक है। तो ये आपको बताना है क्या है। पहला कंबो कह रहा है कंबोडिया, ठीक है, कंबोडिया है, फिर कह रहा है लाओस, फिर कह रहा है मेलानेशिया, मेलानेशिया और चौथा कह रहा है थाईलैंड। तो आपको बताना क्या होगा कि कौन सा देश स्थल अवरुद्ध है। तो यहाँ पर जा देख लीजिए, जवाब आपका आ चुका होगा लाओस आपका जो है ये आपका स्थल रुद्ध देश है, ठीक है, स्थल रुद्ध देश लाओस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक स्थल रुद्ध देश है, इसमें से बताना है निम्नलिखित से कौन सा स्थल रुद्ध देश है। ऑप्शन दे रहा है बोलिविया, सूरीनाम, उरुग्वे, पेरू। ये आपको जवाब इसमें से देना है कौन सा है आपको। तो आपको जवाब आ गया होगा आपका बोलिविया स्थल रुद्ध देश है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। बाकी सभी के आप देख लीजिएगा, समुद्री सीमा सबकी लगती है। अगला है निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस में कौन, किस में कौन स्थल, स्थल उद्देश्य नहीं है, स्थल उद्देश्य नहीं है, स्थल उद्देश्य नहीं, स्थल रुद्ध देश होना चाहिए दोस्तों, स्थल रुद्ध देश नहीं है ये होना चाहिए यहाँ पर, स्थल रुद्ध देश नहीं है, ठीक है, स्थल रुद्ध देश नहीं है, स्थल रुद्ध यहाँ पे स्थल रुद्ध देश, ठीक है, स्थल रुद्ध देश नहीं है ये बताना है। तो अफ्रीका बताइए, अफ्रीका जो है ये क्या स्थल रुद्ध देश है, ये कौन स्थल रुद्ध देश नहीं है ये बताना है आपको, स्थल रुद्ध देश, ठीक है, स्थल रुद्ध देश नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो स्थल से अवरुद्ध देश ना हो, ये बताना है आपको, स्थल रुद्ध देश नहीं है। तो यहाँ पर सवाल को थोड़ा गहराई से अगर आप देखें तो निम्नलिखित कथनों में से किस एक में कोई स्थल उद्देश्य, स्थल, स्थल रुद्ध, रुद्ध देश नहीं है, तो यहाँ पर महाद्वीप शब्द यूज किया गया है दोस्तों। निम्नलिखित में से किस देश में नहीं कह रहा, महाद्वीप की बात कर रहा है। कौन सा ऐसा महाद्वीप में, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस में कोई स्थल, पूरा टोटल, सॉरी इसमें क्वेश्चन में पूछा यह है कि उस महाद्वीप का कोई ऐसा देश स्थल अवरुद्ध है ही नहीं, यानी सभी समुद्री तट से लगते हैं। तो इसमें सीधा सा आंसर आपका जवाब आ जाना आ गया होगा अब तक, मुझे लगता है अफ्रीका है, एशिया है, यूरोप है और उत्तरी अमेरिका है। तो देखिए सारे कंट्रीज़ हैं जिनके बहुत सारे स्थल अवरुद्ध देश मिलेगा, अफ्रीका में भी मिलेगा स्थल रुद्ध देश, एशिया में भी मिलेगा, यूरोप में मिलेगा, उत्तरी अमेरिका में नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि कनाडा पड़ता है आपका, यूएसए पड़ता है, मैक्सिको पड़ता है, तीनों समुद्री सीमा से लगते हैं, इस नाते आपका उत्तरी अमेरिका हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित देशों में से कौन देश स्थल बाधित हैं? स्थल बाधित देश बताना है, कूट के साथ में बताना है स्थल बाधित देश। आपका अगर अफगानिस्तान स्थल बाधित देश है, बिल्कुल है स्थल बाधित देश आपका। हंगरी है, ये भी स्थल बाधित देश है। फिर क्या कह रहा है आपका मल, मलेशिया, ये नहीं है, मलेशिया नहीं है, ये समुद्र तट लगता है इसका। स्विट्जरलैंड है, ये स्थल बाधित देश है। तो आपका दोस्तों यही हो जाएगा, पहला, दूसरा और चौथा का ऑप्शन जो भी सही होगा वही होगा, पहला, दूसरा और चौथा, पहला, दूसरा, चौथा, डी ऑप्शन है, यही करेक्ट हो जाएगा आपका, पहला, चौथा, दूसरा, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है फोर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दक्षिणी सूडान के लिए सही है? सही उत्तर के चयन हेतु नीचे दिए गए कूट का उपयोग करिए। ठीक है, किसके लिए बात है? दक्षिणी सूडान के बारे में बात कर रहा है कि ये कौन से कथन सही है, ये सब कूट उसके बारे में आपको बताना है, दक्षिणी सूडान के बारे में दिया गया है। ठीक है, अब दक्षिणी सूडान के बारे में देखिए क्या कह रहा है। यह एक स्थल आवृत देश है, तो निश्चित तौर से देखेंगे स्थल आवृत देश है सूडान, बिल्कुल सही है ये। अगला कह रहा है इसकी राजधानी अबोक है, अकोबा है, सॉरी अकोबा में अवस्थित है, इसकी राजधानी अकोबा में स्थित है, अवस्थित की बात कह रहा है, तो ये अकोबा नहीं है दोस्तों, ये गलत यहाँ पर दे रहा है इसकी राजधानी। फिर कह रहा है इसके मुख्य नदी वाइनर श्वेत नदी है, तो इसको आपको देखेंगे ये सही आपका है, वाइनर श्वेत नदी इसकी सही है। इसका मुख्य धर्म इस्लाम है, ये आपको देखना ये भी आपका गलत है, यहाँ पर इस्लाम इसका धर्म नहीं है। ठीक है, ईसाई धर्म इसका है दोस्तों, ठीक है, ईसाई धर्म है। और अगर इसकी बात करेंगे यहाँ पर अबोका की बात कह रहा है, अबोका नहीं जुबा है, जुबा है, इसकी राजधानी जुबा है, राजधानी जुबा है, तो ये हो जाता है आपका, तो सही हो जाता है आपको। तो यानी कि यहाँ पर दोस्तों कौन सा पहला और तीसरे का ऑप्शन जो होगा वही सही हो जाएगा आपका, पहले और तीसरे का ऑप्शन, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है पचास नंबर का और आखिरी क्वेश्चन आज का है दोस्तों, इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित देशों में से कौन, निम्नलिखित देशों में कौन अंतर महाद्वीपीय है, अंतर महाद्वीपीय देश है, महाद्वीपीय है, तो बताइए अंतर महाद्वीपीय देश कौन से आपके हैं? लाओस हैं। देखिए और क्या आता है, एक से अधिक महाद्वीपों में विस्तृत देश को अंतर महाद्वीपीय देश कहा जाता है। तो ध्यान से समझ लीजिएगा अंतर महाद्वीपीय देश कौन से होते हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मैं आपको यहीं पे बता दे रहा हूँ। अंतर महाद्वीपीय देश जो एक महाद्वीप में नहीं कई महाद्वीपों में, जैसे रूस होता है, रूस को आपने देखा है, रूस क्या करता है, ये आपका यूरोप और एशिया दोनों का आपका देश पड़ता है, यूरेशियाई देश कहलाता है, तो अंतर महाद्वीपीय देश रूस हो जाएगा आपका। इसके अलावा और क्या हो जाएगा, जॉर्जिया हो जाएगा, जॉर्जिया, जॉर्जिया, जॉर्जिया यूरोप में भी आ जाएगा आपका। और इसके अलावा आप देख लीजिए टर्की है, टर्की है, ये भी आपका हो जाता है, यूरोप का भी, अफ्रीका भी देश, यूरोप का भी इसमें राजधानी पड़ जाती है और एशिया में भी पड़ जाता है तुर्की, तो दोनों का जो है देश पड़ जाता है। तो ये दो आपके हो जाएंगे, ये तीन आपके कंट्री। तो यहाँ पर क्या क्या दिया है, एक टर्की दिया हुआ है आपका, ठीक है, टर्की दिया है, दिया है और जार, जॉर्जिया दिया हुआ है, तो दो हो जाएंगे दोस्तों। इसमें से क्या हो जाएंगे, दूसरा और तीसरे का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, दूसरे और तीसरे का ऑप्शन, दूसरा और तीसरा यानी ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये आपने समझ लिया होगा दोस्तों, अंतर महाद्वीपीय मतलब दो महाद्वीपों में कम से कम उसकी राजधानी मतलब हो क्षेत्र हो, तो इसमें से आपको सबसे अच्छा मिल जाएगा तुर्की मिल जाएगा आपका, जॉर्जिया मिल जाएगा आपका, रूस मिल जाएगा, ये कंट्रीज आपके ऐसे हैं, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आपकी इस 50 क्वेश्चंस की जो श्रृंखला थी ये कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों, और आप लोगों को उम्मीद है कि बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो ऐसे ही आप लोग मेहनत करते रहिए और अपने रिवीजन को तैयार अच्छे से करते रहिए, जैसे कि आपकी एक परीक्षा पे एक अच्छी पकड़ होती चली जाए, और जब टॉपिक पे अच्छी पकड़ होगी तो निश्चित तौर से भी एक अच्छे नंबर स्कोर आप कर पाएंगे एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, खूब मेहनत करिए। जय हिंद, जय भारत।